ओके बेटा, अब हम सीखने जा रहे हैं कि हमारे पास अगर हमें ज़रूरत पड़ती है EQUI JOIN की, कभी कभार क्योंकि इंटरव्यूज के लिए जब हम जाते हैं तो हम तकरीबन ज्वाइंस की प्रिपरेशन अच्छे से करके जाते हैं कि तीन टेबल, चार टेबल या पंद्रह टेबल से भी डेटा फेच करना हो तो किस तरह से करेंगे, और सारे ज्वाइंस को ही पढ़ के जाते हैं, अच्छे से प्रिपरेशन करके जाते हैं। या अगर आप कहीं इंटरव्यू नहीं भी दे रहे तो जाहिर है आपकी ये चीज़ें यूज होती हैं, इसीलिए पूछी जाती हैं, सही। तो इन नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स के अंदर भी हमारी ये ज्वाइन यूज होते हैं। कौन सा क्लियर हो गया? मैं कुछ दिखा देता हूँ, एक प्रोजेक्ट है जिसपे मैंने खुद अप्लाई किए हैं, सही। अच्छा, अब सबसे पहले मुझे करना क्या है कि अगर मुझे EQUI JOIN को यूज करके तीन टेबल से डेटा फेच करना है तो मैं कैसे करूंगा। सबसे पहली बात मैं क्या करूंगा, यहां पे आके सबसे पहले तो हमें EQUI JOIN से डेटा फेच करना है। दो टेबल से हम कर चुके हैं, तीन टेबल से करेंगे, कैटेगरी, प्रोडक्ट्स और ऑर्डर्स। सिलेक्ट कैटेगरी का नाम कैटेगरी की टेबल से और प्रोडक्ट्स का नाम प्रोडक्ट्स की टेबल से। अगेन प्रोडक्ट्स की टेबल से हमने उसकी प्राइस भी गेट करनी है, तो प्रोडक्ट प्राइस, ये दो टेबल हो गए। अब आप जानते हैं कि आप EQUI JOIN के अंदर फ्रॉम के बाद फर्स्ट टेबल देते हैं जो भी हो, सपोज मैंने दे दिया प्रोडक्ट्स, फिर कॉमा लगा के सेकंड टेबल दे देते हैं जो भी है हमारी लाइक कैटेगरी। कौन सा क्लियर हो गया? ठीक है बेटा। फिर आप क्या लगाते हैं, वेयर क्लॉज। EQUI JOIN के अंदर वेयर क्लॉज यूज होता है, इनर ज्वाइन के अंदर ऑन क्लॉज यूज होता है। उसके बाद आप क्या लगाते हैं कि प्रोडक्ट्स की टेबल से अगर कैटेगरी आईडी बराबर है कैटेगरी की टेबल के कौन से कॉलम से, केट आईडी से, तो वो डेटा फेच करके दे दे। तो ये EQUI JOIN का तरीका है दो टेबल से डेटा फेच करने का। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसके अंदर आप जब तीसरी टेबल से डेटा उठाते हैं तो सिर्फ क्या करो, कॉमा लगाओ और आप ऑर्डर्स लिख दो, तीसरी टेबल। कौन सा क्लियर हो गया कि तीन टेबल से डेटा उठाना है। अब वैसे नहीं होगा कि नीचे जाके फिर से इनर ज्वाइन लिखना है और जैसे हम कर रहे थे समझ इनर ज्वाइन के अंदर, तो यहां बताना है ऑर्डर्स की टेबल से क्या उठाना है, ऑर्डर की आईडी, और ऑर्डर्स की टेबल से क्या उठाना है, ऑर्डर की डेट। फिर यहां पे आके सिर्फ लगाना है एंड, और एंड के बाद क्या लिखेंगे कि प्रोडक्ट्स की टेबल से प्रोडक्ट की आईडी अगर बराबर है ऑर्डर्स के टेबल के किस कॉलम के, प्रोडक्ट आईडी के, तो वो डेटा फेच करके दे दो। तो वही काम हो रहा है जो इनर ज्वाइन से हो रहा था। इनर ज्वाइन में क्यूरी लंबी थी, यहां पे क्यूरी कम। कौन सा क्लियर हो गया कि अगर हमें by using you can say equi join अगर डेटा फेच करना है तीन टेबल से तो हम इस तरह से कर सकते हैं। अगर आपको इसी तरह कंडीशन भी लगानी है कुछ और तो आप वो भी लगा सकते हैं। मैं थोड़ा इसको क्लियर कर देता हूं कि ये इस तरह से आपकी काम कर रही हैं चीजें। एंड लगाया, फिर से मैं एंड लगा रहा हूं। एंड लगाने के बाद अब मैं इसको कह रहा हूं कि जहां पे ऑर्डर की डेट, तो ऑर्डर्स की टेबल से ऑर्डर की डेट क्या है, थर्टी जून के बराबर, जैसे हमने पहले किया हुआ था, थर्टी जून के बराबर है, तो आप वो ऑर्डर्स ला दो जो तीस जून को हुए, तो वही आ रहा है, सही है। ये है एग्जैक्ट मैच। अगर आप चाहते हैं इन ऑपरेटर से डेटा गेट करना है तो यहां पे आके बस is equal हटाएंगे, क्या लिखेंगे, इन, और इन में आप एक वैल्यू भी दे सकते हैं, कॉमा लगा के दो वैल्यू भी दे सकते हैं कि ट्वेंटी जून वाले भी रिकॉर्ड फेच करके दिखा दो। तो अब ये थर्टी जून और ट्वेंटी जून को जो भी रिकॉर्ड समझ लें ऑर्डर हुए वही आएंगे, आपको शो हो रहे हैं, थर्टी जून वाले भी आ रहे हैं और ट्वेंटी जून वाले भी आ रहे हैं, सही है। या फिर आप लाइक ऑपरेटर के साथ भी इसको परफॉर्म कर सकते हैं, ऑर्डर बाय भी लगा सकते हैं। यहीं पे आप ऑर्डर बाय लगा दें, ऑर्डर बाय ऑर्डर्स की टेबल से जो ऑर्डर की डेट है उसके हिसाब से ऑर्डर बाय कर दो, यानी ट्वेंटी जून ऊपर आ जाएगा और थर्टी जून नीचे आ जाएगा। कौन सा क्लियर हो गया? इस तरह से भी अप्लाई कर सकते हो। अगेन हमें क्या करना है, इनको हटा के अगर लाइक लगाना है तो लाइक भी लगा सकते हैं कि जहां पे ऑर्डर की डेट लाइक हो किसके, जिससे पहले आ रहा हो, फॉर एग्जांपल स्टार्ट में डिजिट, स्टार्ट में डिजिट आ रहा है थ्री, तो वही सिर्फ जो है डेटा ला दो, मैं एग्जीक्यूट करवाता हूं तो थर्टी जून वाले आ रहे हैं। कौन सा क्लियर हो गया? तो हम इस तरह से बाय यूजिंग EQUI JOIN हम तीन टेबल से डेटा उठा भी सकते हैं और उस पर कंडीशंस भी लगा सकते हैं। ठीक है, ये हो चुका हमारे पास EQUI JOIN.